तो हलो एब्रिवर्वन और वेल्कम टो माय चनल विल्ज तो गाइस वीडियो को टाइटल देखके आप लोगों को पता चली चुका हुआ कि आज अपनों के इस गाड़ के बारे में बात करने वाल हैं तो यह है अपनों का दे आल न्यू महेंदरा के इवी महेंदरा आपने तीन इवी जो है वो पिछले मैंने ही उसका जो एक टीजर था वो रिविल किया था लेकिन आप तो गाड़ी के बारे में और कोई इंफोर्मेशन सामने नहीं आई थी हाला कि हमें यह पता है कि जून के म मिड़ाफ 2022 महेंदरा अपनी तीनों जो इवी उनकी कॉंसेफ्ट वर्जन को अन्वील करने वाला है इन अगले साल इस गाड़ी को एक अप करके लांच करेगा 2023 में इसके टेस्टिंग शुरू हो के लांच हो जाएगी 2023 के एंड तक लेकिन आज के इस वीडियो में महेंदर के एक कॉंसेर वर्जन दिखाया है आज के इस वीडियो में हम लोग इन इवी गाड़ियों के बारे में ही डेटली बात करने वाले हैं इसलिए इस गाड़ी के हर एक डेटल को जानने के लिए आप लोग प्लीज हमारे इस वीडियो को पूरी तरह देखे और एंड तक पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं एंड पहली बार के लिए आए हैं तो प्लीज गाइस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करीजेगा एंड सारी साथ बेल आइकन को प्रेस करीजेगा ताकि हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन अब तक पहुंचती रहे और ऐसे आप लोग आगे भी हमारे चैनल पर देख सकें तो गाइस जैसे कि मैंने कहा कि पिछले माई ने ही महिंद्रा ने फस्स टीजर रिलिस की थी लड़की एक्स्टियर की फांटेर रियर पोफाल की अब इसकी इंटियर की उसकी टीजर वीडियो बनाए गया है और उसे महिंद जो पहले आप लोगोंने टीजर वीडियो देखा था उनमें आप लोगोंने तीन गाड़ी देखी होगी जिन में से एक था एक SUV जो कि आप लोगों का महिंद्रा का एक SUV 400 होगा, एक SUV 300 पर बेस्ट होगा एक इंप्रोड वर्जन दूसरा है आप लोगों का एक मिड साइज एज जो कि आप लोगों का एक SUV 700 होगा जो कि आप लोग जाते है कि तीनों EVs जो है महिंद्रा के आने वाले हैं और इनकी जोग अन्विलिंग होए, concept version की अन्विलिंग होने वाली है, जुलाइ 2022 में ही और इंटियर concept की बात करें, आप लोगो इनसके महिंद्रा एक SUV 700 की तरह, Adreno X-Line जो मिलता है जैसे Dual Infotainment Screen Setup आप लोगो देखने को मिलता है 700 में, उसी तरह का इन में भी देखने को मिलेगा, सारे सार न्यू अप लोगो इस गाड़ी में देखने को मिलेगे चाहरे तरफ, आप लोगो गाड़ी में काई सारे Ambient Lighting मिलेगा जो एक फीचराइस्टिक लोग प्रोवाइड करेगा गाड़ी के कॉकपेट तो, डाशबोर की डिजाइन भी थोड़े सा चेंज के जाएंगे हर मॉडल में, इसे के साथ मैं आप लोगो बता दू, गाड़ी में आप लोगो बहुत सारे फीचर प्रोवाइड के जाएंगे, जैसे अच्छा की मॉडल 3 के तरह या फिर जिप की कंपस की तरह इसमें जो आप लोगो एसी बेंट से वो भी फुली हीडन थोड़े से लगेंगे आप लोगो नीट लिए यह जो हीडन एसी बेंट के डिजाइन है यह आप लोगो काफी तरह फीचर इस्टिक डिजाइन की तरह लागेगा एन इसी के साथ सार आप लोगो कई सारे जो इलेक्ट्रिकल फीचर्स मिलेंगे गाड़ी में जैसे कि आप लोगो को वोईस कावाड़ के फीचर्स मिलते हैं आप लोगो अभी एडरेनो एक्स में महेंदरा के उसी तरह कि आप लोगो एक्सीव 710 में जैसे मिलते बिल्ट कोल्टी भी तीनों गाड़ी के आप लोगो बहुत जारा स्ट्रॉंग मिलेंगे हम लोग उमीद कर सकतेंगी तीनों गाड़ी में आप लोगो 5-star rating प्रोवेड के जाएंगे जैसा कि आप लोग जानते कि पहला महिंदरा ने अनॉंस किया था माइट 2027 जो है वो लोग इंडियन मार्केट में एराउंड 8 इलेक्ट्रिक वेकल जो है वो लॉँच कर देंगे जिन में से चार गाड़िया जो है उन्हें जो एवेलेबल मॉडल है उनमें से पेट्रोल और डीजल प्रोडक्स में उनमें से रहेंगे सिमिलर एन इसी किसा साथ बाइड एंड अफ 2025 जो है महिंदरा अपनी चार नियू वीज लाउंच कर देगी ये पर उन्होंने अनुन किया था जो कि उनके बॉन इलेक्ट्रिक प्लाट्फॉम पर बेस्ट होगा गाड़ी में आप लोग कंप्लेट एड़ी राइड सेटर मिलेगा है और हो सकता कि आप लोग को एकसी भी सेवैंड से भी ज्यादा फीचर आप लोगो एक्ट्रिक वर्जिन में देखना हो मिले जैसा कि आप लोग जानते हैं ये गाड़ी के प्राइसेज भी बढ़ेंगे इसका हिसाब से इलेक्ट्रिक गाड़ियों में तो नियर फ्यूचर इसका कोई कि कहान है जैसा कि फ्यूचर में बैटरी के प्राइसेज जो है वो धी तरह घटने वाले हैं तो देखा जाता है इस गाड़ी के प्राइसेज कितने रखे जाते हैं तो आज के इस वीडियो में इतना इंफोर्मिशन था आप लोग के लिए इस गाड़ी के बारे में मैं उमीद करता हूँ कि आप लोग को हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर कर रिजिएगा, अगर आप लोग इन गाड़ी के बारे में और कुछ पूछना चाहते हैं, और कुछ जाना चाहते हैं, तो वो भी आप लोग comment में जाके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आप लोग के सवज़ों के जवाब आपको comment में दे दूँगा, इसलिके सासार अगर आप लो झाल झाल